शरीर पर किसी भी तरह की गांट होना चिंता का विशह है कि ये गांट कहीं टीबी, ट्यूमर या कैंसर की तो नहीं। लाइपोमा एक ऐसी ही समस्या है जिसमें शरीर के किसी भी भाग पर गांठे हो सकती हैं। ये त्वचा और अंतर नहित मासपेशियों के बीच फैटी टीशू में चर्बी के एक जगा एकठा होने से बनती हैं। चोटी से गिल्दी के रूप में शुरू होकर ये बड़ी बड़ी गांठों के रूप में परिवर्तित हो जाती हैं। लाइपोमा की गांठें छूने में नर्म और मुलाइम महसूस होती हैं। इनमें दर्द नहीं होता। दबाव देने पर ये गांठें अपनी जगा से हिलती और खिसकती हैं। वर्षों तक ये सुप्त अवस्था में ही रहती हैं। परन्तु धीरे धीरे इनके आकार और संख्या में वृध्धी होते जाती हैं। इनका बर्था आकार त्वचा के नीचे की नसों को दबा देता हैं। जिसकी वज़े से भारीपन और दर्द महसूस होता है। साथ ही नसों पर ज्यादा दबाव पढ़ने के कारण रख प्रभारुकने से जनजनाहट और सुनपन महसूस होता है। ये सुनपन स्थाई रूप से भी हो सकता है। लाइपोमा किसी भी उम्र में शरीर के किसी भी भाग में हो सकता है। असी प्रतिशत तक इसका कारण अनुवान्शिक होता है। ऐसे लोग जिनके शरीर में फैटी टिशू की मात्रा ज्यादा होती है, उनमें इसके होने की आशंका ज्यादा रहती है। शारीरिक तोर पर लाइपोमा भले ही कष्ट कारी नहीं है, लेकिन जगा जगा उभरी उम्र नुबा गाठें व्यक्ती के आत्म विश्वास में कमी लाती है। और उद्वारा शंगी तद्रिश्टी से देखे जाने के कारण व्यक्ती समाच से करता जाता है और तनाव में आ जाता है। अवांचित रूप से बढ़ी इन गाठों को सरजरी करके निकालना ही एक मात्र उपाय है। परंपरागत सरजरी में चीरा लगाकर सरजरी करने से शरीर पर टांके लगाकर जख्म भरा जाता है। जिसमें तकलीफ तो होती ही है साथ ही चीरे और टांकों के दाग हमेशा के लिए शरीर पर पढ़ जाते हैं। कॉस्मेटिक सरजरी बेहद खर्चीली प्रक्रिया है। नमीन्दम लाइपोमा रिमूवल तक्नीक जो की डॉक्टर आशीश फनोर द्वारा विक्सित की गई है, इस प्रक्रिया के अंतरगत बेहद मामूली छेद नुमा जखमी होता है। टांके नहीं लगाय जाते, मरम पट स्वस्थ हो जाता है।